हेलो pet पेरेंट्स, आज हम बात करेंगे kittens में वैक्सीनेशन की। वैक्सीनेशन करवानी ज़रूरी होती है क्योंकि वैक्सीन करवाने से हम कई बीमारियों से kittens को बचा सकते हैं जो कि फेटल होती हैं और बीमारियों के इलाज भी नहीं होता है, और अगर इलाज होता है तो बहुत पेनफुल होता है kittens की लाइफ में और उनकी लाइफ भी अनहेल्दी रहती है। लेकिन अगर हम वैक्सीन अगर करवाते हैं तो लॉन्जिविटी बढ़ाते हैं और कई फेटल डिजीज़ के अगेंस्ट हम उनकी इम्यूनिटी डेवलप करते हैं। एक एडवांटेज ये होता है कि जो आगे आने वाली जनरेशन्स होती हैं उन पे भी वो एंटीबॉडीज़ को पास ऑन करते हैं। तो जो इम्पॉर्टेंट वैक्सीन्स हैं वो आठ हफ्ते से शुरू करते हैं। आठ हफ्ते में जब हम वैक्सीनेशन के लिए लेके जाते हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है कि हमें डीवर्मिंग करनी होती है। डीवर्मिंग का मतलब होता है कि जो पेट में कीड़ों की दवाई है वो देते हैं। उसका एडवांटेज ये होता है कि जो पेट में कीड़े अगर लोड उसका ज़्यादा होता है तो इम्यूनिटी स्पेयर हो जाती है और जो वैक्सीन की एफिकेसी होती है वो कम हो जाती है। आठ हफ्ते में डीवर्मिंग करने के बाद हम सबसे पहले रेबीज़ के अगेंस्ट में वैक्सीन लगाते हैं और एक F L R T vaccine लगाते हैं। ये तीन डिजीज़ होती हैं, panleukopenia, calicivirus and feline distemper virus vaccine होती है। आठ हफ्ते के बाद हम इनका बूस्टर शॉट लगाते हैं। जो बूस्टर शॉट है वो सेम रेबीज़ का भी बूस्टर शॉट लगता है और एफ एल आर टी का भी बूस्टर शॉट लगता है। आठ हफ्ते के बाद हमें बारह हफ्ते पे एक बूस्टर शॉट लगाते हैं। उसमें रेबीज़ वैक्सीन नहीं लगाते हैं, सिर्फ एल एफ आर टी का ही बूस्टर शॉट लगाया जाता है। और सोलहवें हफ्ते पे हम रेबीज़ का एक बूस्टर शॉट लगाते हैं और एफ एल आर टी का एक बूस्टर शॉट लगाते हैं। इसके बाद जो रेबीज़ है वो एक साल के बाद लगाई जाती है और एफ एल आर टी जो है वो भी एक साल के बाद लगाई जाती है। लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि जो डीवर्मिंग है वो आप एवरी थ्री वीक्स करते हैं, initially up to six months of age and then every three months. इससे इम्यूनिटी भी बनी रहती है और वर्म ओवरलोड होने के कारण जो बीमारियां होती है, जो इम्यूनिटी सेक्रीफाइस हो जाती है वो नहीं होती है। जब आप स्ट्रे cat को अडॉप्ट करते हैं, kittens को अडॉप्ट करते हैं, तो सबसे पहला काम क्या करना है कि आपने वेटनेरियन के पास लेके जाना है और kitten की डीवर्मिंग करवानी है और साथ में एंटी रेबीज़ लगने से पहले ज़्यादा kitten को हैंडल नहीं करना है। इन केस ऑफ जो स्ट्रे kittens हैं उनको अडॉप्ट जब आप करते हैं तो every month up to six months of age आप एंटी रेबीज़ शॉट ज़रूर लगवाएं, क्योंकि उनके पेरेंट्स अननोन होते हैं और तो उनकी इम्यूनिटी इतनी जल्दी एंटी रेबीज़ के अगेंस्ट नहीं डेवलप होती है। जो रेबीज़ है ये फेटल डिजीज़ है in case of animals as well as in case of human beings, और ये कम्युनिकेबल डिजीज़ है from cats to human beings. आप अगर ये प्रोसीजर फॉलो करते हैं तो आप अपनी kitten को लॉन्जिविटी देते हैं और उसकी इम्यूनिटी भी बेटर हो जाती है।
I hope जो मैंने आपको ये इन्फॉर्मेशन वैक्सीन के बारे में दी है ये आपको मदद करेगा अपने kitten को हेल्दी रखने में। If you have any more queries और any other questions, please get back to us.